दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल प्रैक्टिकली साइट विजिट में। दोस्तों, जैसा कि हमने पिछले पार्ट में चर्चा की थी कि जब भी आप मकान बनाते हो, मकान बनाने में एक तो कॉलम की जो स्टेज होती है वो कॉलम की स्टेज ज़रूरी होती है। उसके बाद में दोस्तों हम चर्चा करेंगे कि हमारा नेक्स्ट प्रोसेस क्या होता है। नेक्स्ट प्रोसेस ये होता है दोस्तों, कॉलम भरने के बाद में जो भी कॉलम, जो भी डीपीसी का लेवल आ जाता है। मैंने पिछले पार्ट में चर्चा की थी कि डीपीसी के लेवल तक कॉलम भर जाते हैं, कॉलम को किस तरीके से मेंटेन करना पड़ता है, ठीक है दोस्तों। लेकिन आज की वीडियो में हम समझेंगे कि जो भी कॉलम का लेवल होता है, अब कॉलम का लेवल डीपीसी का लेवल होता है और उसी के लेवल में आपकी पत्थर की चुनाई होती है दोस्तों। लेकिन पत्थर की चुनाई कराने से पहले आपको किन चीज़ों का विशेष रूप से ध्यान रखना पड़ता है, उस पूरे विषय के ऊपर चर्चा करेंगे दोस्तों। लेकिन वीडियो चालू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए दोस्तों, और वीडियो को शेयर जरूर करिए और अंत तक जरूर देखिए। अब जैसा कि आप मेरे सामने देख सकते हैं, जो पत्थर की चुनाई होती है तीन स्टेज से दोस्तों हम इस वी, इस वीडियो के माध्यम से समझने की कोशिश करेंगे कि जो पत्थर की चुनाई होती है उनकी तीन बातों को हम ना समझना ज़रूरी है। सबसे पहले चीज़, पत्थर की चुनाई होती क्यों है, दूसरी चीज़ इसका लेवल क्या रखना है, और तीसरी चीज़ दोस्तों इसको मेंटेन आपको किस तरीके से रखना है, ठीक है दोस्तों। तो जैसा कि आप साम, मेरे सामने देख सकते हैं वीडियो के अंदर जो पत्थर की चुनाई होती है, ये होती इसलिए दोस्तों, मैं अधिकतर अपनी वीडियो में समझा चुका हूँ, पत्थर की चुनाई जो भी आउटर से आउटर की जो भी आपकी बाउंड्री होती है, पत्थर की चुनाई का काम होता है लोड ट्रांसफ़र करने का और Load Calculation करने का। कॉलम का भी काम यही होता है और पत्थर की चुनाई का भी काम यही होता है दोस्तों। अब पत्थर की चुनाई अधिकतर दी किस जगह जाती है, एक तो जो आपके आउटर से आउटर जो बाउंड्री घूमती है, जो भी आउटर की बाउंड्री घूमती है जिस जगह पे दीवार आती है दोस्तों, दीवार का लोड पत्थर की चुनाई पर आता है और पत्थर की चुनाई का लोड ज़मीन पर ट्रांसफ़र करता है दोस्तों। सबसे पहला काम यही होता है पत्थर की चुनाई का कि लोड ट्रांसफ़र करने के लिए, ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों दूसरी चीज़ पर आते हैं कि इसको आपको करना कैसे है। अब करना ऐसे है दोस्तों, जो भी अधिकतर यही होता है कि मकान के जो आउटर की बाउंड्री होती है, आउटर की जो दीवार होती है वो नौ इंची की होती है, लेकिन आपको जो पत्थर की चुनाई करनी है, पत्थर की चुनाई आपको डेढ़ फीट करनी होती है दोस्तों। डेढ़ फीट इसलिए करनी होती है, तीन तीन इंची का कवर लिया जाता है और उसके बाद में जो कॉलम होता है उस कॉलम से सीधी दीवार चली जाती है। आउटर की दीवार होती है तो आउटर की दीवार में आप किसी और के प्लॉट में जा नहीं सकते, तो आपको आउटर से आउटर क्लियरेंस रखना पड़ता है। और जो नौ इंची की दीवार जाती है, जो छः इंची का खसका होता है वो अंदर की तरफ होता है, लेकिन इसका अपोजिट जो होता है वो अंदर की दीवार में होता है। अंदर की दीवार में ये होता है कि आप आगे पीछे ले सकते हो दीवार को, क्योंकि जो आपकी मेन दीवार जाती है उससे तीन इंची एक्स्ट्रा और उससे सीधी जो नौ इंची की दीवार आती है फिर उससे तीन इंची एक्स्ट्रा, तो नौ इंची प्लस तीन इंची प्लस तीन इंची, तो आप डेढ़ फुट की दीवार आप डाल सकते हो। लेकिन जो आउटर होता है, आउटर में हमेशा आउटर क्लियरेंस रहना चाहिए, ठीक है दोस्तों।
अब आते हैं दोस्तों, दीवार खसके में भी बनती है, नीचे का खसका अलग होता है, ऊपर का खसका अलग होता है और फिर उससे ऊपर का खसका अलग होता है। नीचे का जो खसका होता है वो ढाई फीट का होता है, फिर उससे ऊपर का खसका जो होता है वो ढाई के बाद में दो फीट का होता है और उससे ऊपर का खसका डेढ़ फुट का होता है। वो इसलिए होता है लोड ट्रांसफ़र करने के लिए अधिकतर जो हाई राइज बिल्डिंग होती है उसमें इस तरह का खसका दिया जाता है दोस्तों। अब दूसरी चीज़, तीसरी चीज़ पर आते हैं दोस्तों कि इसका लेवल क्या रखना पड़ता है। लेवल जो रखना पड़ता है दोस्तों कि जो भी डीपीसी का लेवल होता है, रोड से हमने अधिकतर बता, मैंने आपको पिछली कई वीडियो में समझा चुका है कि रोड का जो लेवल होता है, उस रोड से डीपीसी का जो लेवल होता है, डीपीसी के लेवल तक पत्थर की चुनाई होती है, उससे ऊपर आप चुनाई नहीं कर सकते हो। ये जो लेवल होता है, ये लास्ट लेवल होता है, इसी लेवल पर आपकी पीसीसी आती है दोस्तों। इसी लेवल पर पीसीसी होगी, इस पर छः इंच की डीपीसी आती है और फिर अंदर का जो हिस्सा होता है उसमें भराई होने के बाद में, सोलिंग होने के बाद पीसीसी हो जाती है। उसमें जब वो स्टेज आएगी तो उस विषय पर भी ज़रूर वीडियो लाएँगे दोस्तों। तो लेवल आपको समझा दिया है किस तरीका होता है, लंबाई चौड़ाई आपको बता दी किस तरीके की होती है। अब तीसरी चीज़ आती है दोस्तों, इसको मेंटेन किस तरीके से रखना है। मेंटेन एक सिंपल प्रोसेस होता है दोस्तों। जब भी आप दीवार बनाते हैं, एक तो सबसे पहली चीज़ कि किसी भी पत्थर को आप खड़े पत्थर मत लगवाइए इसके अंदर। जो भी पत्थर होते हैं वो आड़े पत्थर लगवाइए दोस्तों। खड़े पत्थर का मतलब ये होता है कि आपकी दीवार जो होती है वो पोली निकलेगी, फिर आपको अंदर भराई करनी पड़ती है। तो आप जो भी पत्थर लगाते हैं आड़े पत्थर का उपयोग कीजिए। मैं थोड़ा सा आपको नज़दीक लेके दिखाने की कोशिश करता हूँ। जैसा कि आप ये देख सकते हैं, आड़े पत्थर का उपयोग किया गया है, किसी भी खड़े पत्थर का उपयोग ही नहीं किया और बीच में जो है वो पत्थर के छोटे छोटे टुकड़े हैं वो डले जाते हैं। ठीक, इसका जो हिस्सा होता है उसमें पत्थर में मसाला भर दिया जाता है, ये छोटे छोटे टुकड़े डाल दिए जाते हैं, लेकिन खड़े पत्थर का उपयोग बिल्कुल नहीं करना। इस चीज़ का विशेष रूप से ध्यान रखना, जब भी पत्थर की चुनाई कराते हो खड़े पत्थर आपको बिल्कुल नहीं लगाने, अंदर आप माल भरवाइए, क्योंकि जो आपके लोड ट्रांसफ़र इसी दीवार पर होगा और इस दीवार का लोड ट्रांसफ़र नीचे होगा, तो इस दीवार को आपको मजबूत रखना है। ये जो स्टेज होती है दोस्तों, ये आपके मकान की सबसे ज़रूरी स्टेज होती है। इसी चीज़ पर लोड ट्रांसफ़र होता है और इसी चीज़ पर लोड कैलकुलेशन होता है, तो इन चीज़ों का आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है दोस्तों। मैं अधिकतर अपनी वीडियो में स्ट्रक्चर से संबंधित वीडियो बनाता हूँ और जो नीचे की जो स्ट्रक्चर मेंबर होता है उसकी स्पेशल विशेष रूप से आपको पॉइंट्स बताता हूँ दोस्तों। दूसरी चीज़ इसमें तीसरे पॉइंट के अंदर दूसरी चीज़, पहली चीज़ मैंने आपको बताई कि किसी भी तरह का आड़े खड़े पत्थर का उपयोग नहीं करना, सिर्फ आड़े पत्थर का आपको उपयोग करना दोस्तों। अब इसमें दूसरी चीज़ आते हैं कि इसकी तराई। अब तराई का आपको विशेष रूप से ध्यान रखना दोस्तों। तराई एकमात्र ऐसी चीज़ होती है जो आपके मकान को मजबूत करती है। 90 परसेंट मकान को जो अगर मजबूत करना काम करती है तो वो तराई करती है। तो तराई का आपको स्पेशल विशेष रूप से ध्यान रखना है। तराई में आप बोरी भी रखवा सकते हैं और ऊपर से आप तराई भी आसानी से कर सकते हैं। तराई में किसी भी तरह की कोई कोताही नहीं बरतनी है, ठीक है दोस्तों। अब इस तरह की अगर कोई भी फिनिशिंग आती है, फिनिशिंग अच्छे से करवाइए, फिनिशिंग से काम करवाइए। रैकिंग वगैरह जिस तरीके से आप चुनाई में रैकिंग करवाते हैं, उसी तरीके से मकान की जो पत्थर की चुनाई होती है उसमें भी रैकिंग करवाइए। अगर कोई गैप वगैरह दिख जाता है तो उस गैप के अंदर पैकिंग करवाइए। ये जो वीडियो में देख सकते हैं आप, पैकिंग अच्छे से होगी तो आपके मकान की सुंदरता ऊपर और अच्छी होगी। अगर नीचे सुंदरता होगी तो ऊपर और अच्छी सुंदरता होगी। ठीक है दोस्तों, तो पत्थर की जब भी आप चुनाई कराते हैं, इन तीन पॉइंटों का विशेष रूप से समझिए, क्योंकि ये समझने बहुत ज़रूरी है। अगर लेवल ऊपर नीचे होता है तो आपको जेब खर्चे पर भी फ़र्क फ़र्क पड़ेगा और आपके मेंटेनेंस पे भी फ़र्क पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, तो I hope video से आपको ज़रूर हेल्प मिली होगी। अगर वीडियो अच्छी लगे और वीडियो से आपके मकान में आपको सहायता मिलती है तो हमारे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करिए दोस्तों। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।